हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल की कुछ जरूरी अपडेट पर बात करेंगे इंडिया कुवैत फ्लाइट को लेकर, इसके अलावा इंडिया तुर्की फ्लाइट को लेकर और साथ में ही इंडिया सऊदी अरब की डायरेक्ट फ्लाइट को लेकर कि कम पैसों में मात्र बाईस हजार रुपये में आप इंडिया से सऊदी अरब के लिए कैसे डायरेक्ट ट्रेवल करेंगे, उस पर बात करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आप सबसे छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Dubai, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्लाइट से दोस्तों लगातार अच्छी खबरें आ रही हैं। अब तुर्की की तरफ से अपडेट दी गई है कि इंडिया से जो भी लोग तुर्की के लिए ट्रेवल करेंगे, अगर वो फुली वैक्सीनेटेड हैं, जो वैक्सीन डब्ल्यू एच ओ की तरफ से अप्रूव की गई है, अगर वो वैक्सीन उन्होंने लगवा रखी है और आखिरी डोज लगवाने के बाद चौदह दिन बीत चुके हैं, तो तुर्की ट्रेवल करने पर उनको चौदह दिन अब क्वारंटीन नहीं रहना पड़ेगा। ये तुर्की की तरफ से अपडेट दी गई है। जो बारह साल से नीचे के बच्चे हैं उनको ना तो आ, वैक्सीन की जरूरत है और ना ही पीसीआर टेस्ट की जरूरत है। ये दोनों चीज से उनको अलग रखा गया है। हालांकि जो इससे ऊपर एज के हैं उनको वैक्सीनेटेड होना चाहिए अगर वो ट्रेवल कर रहे हैं और क्वारंटीन नहीं होना चाहते हैं तो साथ में ही बहत्तर घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट उनके पास होना चाहिए तुर्की ट्रेवल करने से पहले। ये तुर्की वालों के लिए अपडेट है दोस्तों कि जो लोग वैक्सीनेटेड हैं इंडिया से अगर तुर्की के लिए ट्रेवल करते हैं तो उनको चौदह दिन अब क्वारंटीन नहीं रहना पड़ेगा। अगर वो वैक्सीनेटेड नहीं है, बिना वैक्सीन वैक्सीनेशन के वो ट्रेवल करते हैं तो उन्हें चौदह दिन क्वारंटीन रहना पड़ेगा। अपने रेजिडेंस पे उनको क्वारंटीन रहना पड़ेगा या फिर वो चाहे तो होटल में क्वारंटीन कर सकते हैं चौदह दिन के लिए। ये तुर्की के लिए दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों कुवैत की तरफ से एक अपडेट है। कुवैत के लिए आज इंडिया से नियमित फ्लाइटें शुरू हो रही हैं, कोचीन से, मुंबई से, इसके अलावा चेन्नई से, अहमदाबाद से, दिल्ली से ये फ्लाइटें लगातार ऑपरेट होंगी इंडिया से कुवैत के लिए। हालांकि इससे पहले केरल से फ्लाइटें गई हैं कुवैत के लिए, लेकिन वो चार्टर फ्लाइट थी। आज से जो फ्लाइटें चल रही है वो कमर्शियल फ्लाइटें चलेंगी और नियमित तौर पर चलेंगी, जिसमें कुवैत एयरवेज की फ्लाइटें होंगी, जजीरा एयरवेज की फ्लाइटें होंगी, एयर इंडिया की फ्लाइटें होंगी, एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइटें होंगी। तो अब फ्लाइट ऑपरेट होने के बाद कुवैत के लिए टिकट धीरे धीरे डाउन होगा, फ्लाइटें नियमित तौर पर ऑपरेट होंगी और फेयर भी डाउन होगा। तो कुवैत जो भी लोग ट्रेवल करना चाहते हैं वो कोच्चि एयरपोर्ट से, इसके अलावा मुंबई से, चेन्नई से, अहमदाबाद से, दिल्ली से, इन एयरपोर्ट से वो कुवैत के लिए डायरेक्टली ट्रेवल कर सकते हैं। तो बहरहाल ये कुवैत को लेकर दोस्तों अपडेट हो गई कि आज सात सितंबर से नियमित तौर पर कमर्शियल फ्लाइटें कुवैत के लिए ऑपरेट होंगी। अभी भी कुवैत ने जो एक कोटा निर्धारित किया हुआ है इंडिया का, वो पचपन सौ अट्ठाईस यानी पांच हजार पांच सौ अट्ठाईस लोग एक हफ्ते में कुवैत के लिए इंडिया से डायरेक्टली ट्रेवल करेंगे। तो ये कुवैत को लेकर दोस्तों जानकारी है। अब दोस्तों बात करते हैं इंडिया से सऊदी अरब आप डायरेक्ट कैसे कम पैसे में ट्रेवल कर सकते हैं। मात्र बाईस हजार रुपये में आप अगर चाहें तो इंडिया से डायरेक्ट सऊदी अरब जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ध्यान रखना होगा कि आप सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर इंडिया छुट्टी पर आए हुए हों तो आप सऊदी अरब के लिए इंडिया से डायरेक्ट बाईस हजार रुपये में ट्रेवल कर सकते हैं। ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि अभी टिकट कितने का है डायरेक्ट इंडिया से सऊदी अरब के लिए, कोची एयरपोर्ट से रियाद के लिए और दम्माम के लिए। अगर आप वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब से लगवा कर आए हैं और छुट्टी पर आए हुए हैं और सस्ते टिकट में जाना चाहते हैं तो मात्र बाईस हज़ार रुपये में आप ट्रेवल कर सकते हैं इंडिया से सऊदी अरब के लिए। तो चलिए चेक करते हैं अभी टिकट का दाम क्या आ रहा है कोची से रियाद के लिए और कोची से दम्माम के लिए।
तो चलिए दोस्तों चेक करते हैं कि अभी फ़्लाइट के टिकट के दाम हैं क्या, उसका फेयर क्या है। कोचीन से दम्माम के लिए पहले मैं चेक करता हूँ। तो ठीक है, मैं इसको सी ओ के कोचीन सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ डी एम एम दम्माम कर लेता हूँ कि अभी कोचीन से दम्माम के लिए फ़्लाइट का टिकट है क्या डायरेक्ट। तो ये मैं 12 सितंबर सेलेक्ट करता हूँ कि 12 सितंबर में भी प्राइस क्या है कोचीन से दम्माम के लिए। ये मैं इसको सर्च कर लेता हूँ कि अभी ये देखिए दोस्तों, आप जो टिकट आ रहा है अभी कोचीन से दम्माम के लिए, ये 12 सितंबर का ये आ रहा है। स्पाइस जेट की फ़्लाइट है, ये सुबह आठ बज के बीस मिनट पर कोचीन से और दम्माम पहुंचेगी ये सुबह ग्यारह बजे सुबह पहुंचेगी। तो ये जो फ़्लाइट का टिकट आ रहा है ये बाईस हज़ार रुपये आ रहा है, स्पाइस जेट का है, बारह सितंबर का कोचीन से दम्माम के लिए। तो अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं, आपने वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब से लगवाई है और आप दम्माम के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं कोचीन से, तो मात्र बाईस हज़ार रुपये में आप ट्रेवल कर सकते हैं डायरेक्ट। बहरहाल ये दम्माम को लेकर हो गया दोस्तों। अगर मैं चेक करता हूँ यहाँ पर रियाद के लिए कि अभी कोचीन से रियाद के लिए क्या है फेयर, तो चलिए इसको भी मैं देख लेता हूँ कि रियाद के लिए भी फेयर क्या आ रहा है, अगर रियाद कोई ट्रेवल करना चाहता है कोचीन से तो। चलिए मैं इसकी डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ तेरह सितंबर। अगर तेरह सितंबर में कोई ट्रेवल करना चाहता है रियाद के लिए कोचीन से, तो उसको फ़्लाइट मिल रही है अट्ठाईस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये की। ये डायरेक्ट फ़्लाइट ये भी होगी। ये फ़्लाइट आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर, ये एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ़्लाइट होगी सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट की कोचीन से और दो बजकर दस मिनट पर यानी चौदह बजकर दस मिनट पर आप पहुंचेंगे रियाद। तो ये रियाद के लिए हो गया दोस्तों। अगर आप कोचीन से ट्रेवल करना चाहते हैं डायरेक्ट तो, तो ये टिकट के दाम अभी जो आ रहे हैं, अभी दम्माम के लिए जो फ़्लाइट आ रही है कोचीन से वो बाईस हज़ार रुपये के आसपास है। इसके अलावा जो कोचीन से रियाद का टिकट आ रहा है वो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ उन्नीस का आ रहा है। बहरहाल ये उन लोगों के लिए जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब से लगवाकर छुट्टी पर इंडिया आए हुए हैं। बहरहाल जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं उनके लिए बहरहाल अभी दोस्तों कोई अपडेट नहीं आई है। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इस पर अपडेट आने वाली है। जैसे कोई अपडेट आएगी आप तक शेयर की जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Good bye.